Hello everyone, welcome to H K M tech world. तो जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में जाना था कि Jenkins shared library क्या होता है और इसका हम लोगों ने फोल्डर स्ट्रक्चर के बारे में जाना था, और हम लोगों ने ये भी जाना था कि वैर्स हमको हम वैर्स में कैसे हम लोग ग्रूवी स्क्रिप्ट बनाते हैं और इसको पाइपलाइन में यूज करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं इस रिसोर्स रिसोर्स जो डायरेक्टरी होता है उसका क्या यूज होता है और इसको कैसे हम लोग अपने Jenkins पाइपलाइन जॉब में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वीडियो में हम लोग बेसिकली रिसोर्स के बारे में जानने वाले हैं। तो एक बात पहले बता देता हूँ, Jenkins shared library के बारे में मैंने डिटेल में बता चुका हूँ क्या होता है और तीनों तीनों स्ट्रक्चर के बाद तीनों फोल्डर के बारे में भी बता चुका हूँ, इसमें किस किस तरह का हम लोग फोल्डर रख, फाइल रखते हैं, उसका क्या यूज होता है हमारे पाइपलाइन में। तो पहला पिछला वीडियो आप मेरा देख लीजिएगा, क्योंकि ये ये वीडियो मैं वहीं से एक तरह से समझिए उस वीडियो का ये कंटिन्यूशन पार्ट है, ये सेकंड पार्ट है उस वीडियो का। तो मेरा पहला वीडियो आप देख लीजिएगा Jenkins shared library का, ठीक है। तो ये वीडियो उसका समझिए कंटिन्यूशन पार्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बेसिकली जैसा कि हम लोगों ने वैर्स में जाना था कि इसमें हम लोग ग्रूवी स्क्रिप्ट रखते हैं, उसको हम लोग पाइपलाइन जो हम लोगों ने पाइपलाइन जॉब बनाया था इसमें हम लोगों ने इस्तेमाल किया था इसको एज अ कस्टम स्पेस। जैसे कि यहाँ पे, जैसे मैं इसको एक बार ओपन करूँ जॉब को, ये ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे जैसे हम लोगों ने क्या किया था, ये दोनों को हम लोगों ने अपना यूज किया था। ये दो हम लोगों ने क्या ग्रूवी स्क्रिप्ट बनाया था और ये हम लोगों ने इस वैर्स में रखा था। और हम लोग जानते हैं कि वैर्स के अंदर जितना भी स्क्रिप्ट रखा है, ग्रूवी स्क्रिप्ट रखा है, जितना भी फाइल रखा है, वो एक तरह से समझिए कस्टम स्पेस होता है, एक तरह से वेरिएबल का काम करता है हमारे Jenkins पाइपलाइन में, ठीक है। तो ये दोनों हम लोग बना के हम दोनों ने इसका दोनों का यूज किया था। पर इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे रिसोर्स के बारे में। पहले मैं एक बेसिक सा ओवरव्यू बता देता हूँ रिसोर्स के अंदर किस तरह का फाइल रखा जाता है। तो जैसे कि हम, हम लोग जानते हैं वैर्स और रिसोर्स के अंदर ये वैर्स और एस आर सी दो जो फोल्डर है, दो, ये दो, दो, दो डायरेक्टरी है, इसके अंदर हम लोग ग्रूवी स्क्रिप्ट रखते हैं, ग्रूवी एक्सटेंशन फाइल रखते हैं। पर जो रिसोर्स होता है वो इसीलिए रखा गया कि उसमें नॉन ग्रूवी हम लोग फाइल रख सकें। वो फोल्डर में बेसिकली नॉन ग्रूवी फाइल ही रखा जाता है, नॉन ग्रूवी, ठीक है। तो बेसिकली इसमें हम लोग क्या रखने वाले हैं, एक तो एक बैश स्क्रिप्ट है, ये बैश स्क्रिप्ट है और इसको हम लोग अपना Jenkins पाइपलाइन में यूज करने वाले हैं इस स्क्रिप्ट को, ठीक है। बेसिकली हम लोग यूज करेंगे अपने पाइपलाइन में। तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे कि इसमें मैं बैश डॉट एस एच में एक सिंपल सा स्क्रिप्ट रखा हूँ, जहाँ पे एक सिंपल सा कमांड हम ये प्रिंट होगा this is bash script. बस इस बैश स्क्रिप्ट का सिंपल सा काम है, क्योंकि बेसिकली यहाँ पे मैं बैश रिलेटेड वीडियो नहीं बना रहा हूँ अभी, तो यहाँ पे बैश के बारे में आप लोग को उतना अगर नहीं पता है बैश क्या होता है तो उतना आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत भी नहीं है। बस इतना समझिए कि रिसोर्स के अंदर नॉन ग्रूवी स्क्रिप्ट फाइल रखा गया, मतलब यहाँ पे आप देखिएगा तो ये ग्रूवी फाइल नहीं है, ये डॉट एस एच फाइल है, मतलब एक bash bash script file bash script file है, स्क्रिप्टिंग फाइल है, ठीक है। तो ये मैंने रखा हुआ है रिसोर्स रिसोर्स फोल्डर के अंदर, डायरेक्टरी के अंदर। तो इसको हम लोग यूज करेंगे अपने Jenkins पाइपलाइन में। तो ये कैसे कर सकते हैं, तो एक तरीका तो है ये एक सेकंड पहले मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। बेसिकली हम लोग जो ये जो है रिसोर्स, इसको यूज हम लोग जो करते हैं अपने Jenkins, मतलब अपने Jenkins पाइपलाइन में, वो करते हैं हम लोग लाइब्रेरी रिसोर्स की मदद से। Library resource basically library resource की मदद से हम लोग क्या करते हैं, ये अभी आप लोग को मैं पहले काम करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, बैश के अंदर आके एक हम लोग ग्रूवी स्क्रिप्ट बनाते हैं और ये ग्रूवी स्क्रिप्ट में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो हम लोग ने रिसोर्स के अंदर जो बैश स्क्रिप्ट बनाया है उसको यूज करेंगे। क्योंकि बेसिकली यहाँ पे आप स्टेप लिखिए या यहाँ पे आप वो आके स्टेप लिखिए, बात तो बराबर है, क्योंकि एक तरह से ये जो ग्रूवी स्क्रिप्ट के अंदर यहाँ जो बैश के अंदर जो भी फाइल रखा गया है वो तो एक तरह से स्टेप्स ही है, तो इसीलिए चाहे यहाँ लिखिए चाहे वहाँ लिखिए बात बराबर है। तो मैं क्या करता हूँ, यहीं लिख लेता हूँ, तो मैं बैश और रिसोर्स को आपस आपस में कनेक्ट कर दूंगा, तो आपको एक अच्छा से क्लियर आइडिया लगेगा। क्योंकि जनरली जो आप बैश के अंदर मैं लिखूंगा, जो यहाँ पे लिखूंगा, बेसिकली आप डायरेक्ट उठा के यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं स्टेप्स के अंदर, पर यहाँ पे लिखूंगा तो एक तरह से आप दोनों के बीच में कनेक्शन भी पता चलेगा कैसे हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या करते हैं, यहाँ पे एक मैं फाइल बनाता हूँ, एक फाइल बनाता हूँ रिसोर्स नाम से, एक फाइल बनाता हूँ रिसोर्स नाम से। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अब मैं यहाँ पे आप लोग को बताऊंगा कि कैसे लाइब्रेरी रिसोर्स, पहले मैं इसको क्या करता हूँ, रिसोर्स वाला को मैं दूसरे पेज में ओपन कर लेता हूँ, तो यहाँ से हम लोग को रेफरेंस लेने में आसानी रहेगा। मैं रिसोर्स को यहाँ ओपन कर लेता हूँ। अब देखिए ये जो हमारा यहाँ पे जो ये बैश एस एच है, इसको हम लोग यूज करना है, ये एक नॉन ग्रूवी स्क्रिप्ट है। अब इसको हम लोग अपने कैसे यूज करेंगे, कैसे, तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो यहाँ पे हम लोग डेफ कॉल लिखते हैं। कॉल क्यों लिखते हैं, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो मेथड कॉल करता है, कॉल ही करता है। ये सब कैसे क्या होता है ये मैंने सब बता चुका हूँ पिछले वीडियो में, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ पिछला वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो उसी वीडियो का एक कंटिन्यू पार्ट है, सेकंड पार्ट है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, ये जो हमारा इस बैश एस एच है इसको हम लोग यूज करेंगे। यहाँ पे यूज किसकी मदद से करते हैं, लाइब्रेरी रिसोर्स की मदद से करते हैं। ठीक है, library resource, library resource basically यहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा, ये पाथ देना पड़ेगा, क्योंकि लाइब्रेरी रिसोर्स बेसिकली क्या करता है, ये जो है रिसोर्स के अंदर का ये रिसोर्स के अंदर ये फाइल पढ़ेगा। जैसे यहाँ पे आप मान दीजिए, यहाँ पे आप लिखिएगा बैश डॉट एस एच, ठीक है, तो क्या करेगा बेसिकली लाइब्रेरी रिसोर्स जो भी चीज है ये bash dot S H file को रीड करेगा एक तरह से समझिए, और रीड करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको स्टोर कर लेंगे एक वेरिएबल, एक वेरिएबल में हम लोग स्टोर कर लेंगे। ठीक है, मैं यहाँ पे कंटेंट एक लिख लेता हूँ, कंटेंट। तो बेसिकली जो इसका कंटेंट होगा एक तरह से समझिए इसमें स्टोर हो जाएगा कंटेंट में। ठीक है, लाइब्रेरी रिसोर्स क्या करेगा, एक तरह से पूरा ये इसको कन्वर्ट कर देगा स्ट्रिंग में और कंटेंट में जाकर स्टोर हो जाएगा। और एक और होता है राइट फाइल, राइट फाइल बेसिकली ये क्या करता है राइट फाइल, राइट फाइल क्या करता है, जो भी कंटेंट है हम लोग यहाँ पे एक फाइल बनाए, जैसे मैं इसको पहले पूरा सिंटेक्स कंप्लीट करता हूँ तो आप लोगों को एक तरह से पूरा क्लियर आइडिया लग जाएगा। राइट फाइल फाइल, और यहाँ पे उसके बाद हम लोग को एक फाइल का नाम दे देता हूँ मैं, क्या हो रहा है सब मैं बताऊंगा अभी। मैं नाम दे देता हूँ प्रोग्राम डॉट एस एच और उसके बाद यहाँ पे कॉमा टेक्स्ट, उसके बाद यहाँ पे कंटेंट। तो बेसिकली राइट फाइल क्या करता है, जो भी ये कंटेंट है, कंटेंट कहाँ से आ रहा है ये, और ये कंटेंट में वैल्यू कहाँ से आ रहा है, बैश डॉट एस एच से। बैश डॉट एस एच को रीड कौन कर रहा है, library resource. Library resource bash dot S H को रीड करके वैल्यू कंटेंट में स्टोर कर रहा है। कंटेंट में यहाँ पे वैल्यू है। अब क्या राइट फाइल क्या करेगा, ये जो भी वैल्यू होगा वो क्या करेगा, प्रोग्राम डॉट एस एच नाम का एक फाइल बनाएगा और क्या करेगा, ये फाइल कहाँ बनाएगा, जहाँ पे ये जॉब रन होगा आपका, ठीक है, वहां पे ये फाइल बना देगा हमारा प्रोग्राम डॉट एस एच में। और इस प्रोग्राम डॉट एस एच में क्या होगा, वही कंटेंट होगा जो हमारा यहाँ पे बैश डॉट एस एच में जो कंटेंट है वही कंटेंट हमारा क्या होगा, प्रोग्राम डॉट एस एच में होगा, ठीक है। बेसिकली यहाँ तक यही हो रहा है। बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, ये सब चीज आप सिंपल उठा के यहाँ पे भी लिख सकते हैं, यहाँ पे कोई स्टेप स्टेप्स के अंदर आप ये सब चिपका सकते हैं, पर मैं यहाँ पे अलग से दोनों को कनेक्शन बता रहा हूँ तो आप लोग को सही लगेगा इसे समझने में। तो यहाँ पे हो रहा है बेसिकली ये काम, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये काम हो गया। अब प्रोग्राम डॉट एस एच में क्या हो गया, हमारा सारा फाइल यहाँ पे स्टोर हो गया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, पहले इसको रन करके देखते हैं हम लोग कि इसमें वैल्यू आ रहा है कि नहीं प्रोग्राम डॉट एस एच में, ठीक है। तो हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, इसको कमिट करते हैं और एक काम और करता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे मैं एस एच करके यहाँ पे लिस्ट भी कर लेते हैं हम लोग, लिस्ट भी कर लेते हैं, क्योंकि ये जो हमारा अभी एस एच फाइल है इसको हम लोग रन भी करेंगे, रन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको रन करूंगा तो पहले मैं एक चीज आप लोग और दिखा देता हूँ। यहाँ पे रन करेंगे एल एस माइनस ए और यहाँ पे प्रोग्राम डॉट एस एच नाम का फाइल है, तो प्रोग्राम डॉट एस एच में हम लोग यहाँ पे देखेंगे, इसका लिस्ट करेंगे इसको, यहाँ पे हम लोग करंट डायरेक्टरी के अंदर, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इस फाइल को हम लोग रन करते हैं, प्रोग्राम डॉट एस एच को क्या करते हैं, रन करते हैं, ठीक है। तो रन हम लोग करेंगे सिंपल सेल कमांड की मदद से। सेल कमांड में हम लोग क्या करेंगे, बैश और उसके बाद डॉट एस प्रोग्राम जो भी फाइल का नाम है वो हम लोग यहाँ पे दे देते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, ये फाइल से हम लोग खाली लिस्ट कर रहे हैं प्रोग्राम डॉट एस एच को कि हुआ है हमारा सब कुछ डेटा आया है कि नहीं, हम लोग इसका पूरा स्ट्रक्चर चेक कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग प्रोग्राम डॉट एस एच को रन कर रहे हैं, इस फाइल को हम लोग क्या कर रहे हैं, रन कर रहे हैं। तो यहाँ पे बेसिकली ये काम यहाँ पे हो रहा है, तो इसको हम लोग कमिट करते हैं, ठीक। कमिट करने से पहले एक चीज मैं यहाँ देख लेता हूँ, यहाँ पे ये डब्ल्यू जो होगा स्मॉल होगा, ये कैमल केस होता है एक तरह से राइट फाइल, और यहाँ पे ये अब सब कुछ सही है, ये आप लोग को समझ में आ चुका है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इस स्क्रिप्ट को अपने पाइपलाइन में यूज करेंगे तो आप लोग को ऑल क्लियर आइडिया लग जाएगा कैसे ये काम कर रहा है बेसिकली, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ इसको, या मैं इसका सही से और अच्छा से नाम एक रख लेता हूँ, इसका नाम हम लोग बदल लेते हैं, कोई एक अच्छा नाम रख लेते हैं। यहाँ पे मैं नाम रख लेता हूँ बैश स्क्रिप्ट। यहाँ पे आपको बेसिकली कोई भी नाम दे सकते हैं, ठीक है। तो एक सही नाम रहना चाहिए यहाँ पे हमारा। तो बेसिकली अब हम क्या करते हैं, इसको रन करते हैं, हम रन करते हैं इसको हम लोग, ठीक है।
यहाँ पे भी हम लोग को नाम बदलना पड़ेगा क्योंकि हम लोग का यही ये नाम हम लोग को देना पड़ेगा क्योंकि इस नाम का यहाँ पे फाइल है, ठीक है। और यहाँ पे भी हम लोग को ये नाम यहाँ पे बदलना पड़ेगा। तो ये अब हमारा सब सही है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको कमिट करते हैं और कमिट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, एक हम लोग यहाँ पे यहाँ पे आके हम लोग क्या करेंगे, इसमें कॉन्फ़िगर इसी पुराना जो हम लोग का पाइपलाइन था उसी में मैं एक क्या करूंगा, एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा स्टेज जोड़ दूंगा, क्योंकि हम लोगों ने पिछले वीडियो में क्या किया था, ये दोनों स्टेज के बारे में हम लोग सारा कुछ जाने थे पिछला वीडियो। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक नया स्टेज इसी में जोड़ दे रहा हूँ, इसका नाम चेंज कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे सेकंड को हम लोग बदल के रिसोर्स हम लोग ने नाम रखा है, तो यही नाम आप लोग यहाँ पे दे दीजिए रिसोर्स, यही नाम, क्योंकि हम लोग ने यहाँ पे इसका नाम क्या रखा है इस फाइल का, रिसोर्स, ठीक है, आर कैपिटल है, ठीक है, ये सही है हमारा। इसको हम लोग सेव करते हैं और सेव करने के बाद इसको हम लोग बिल्ड करते हैं, ठीक है। बिल्ड करने के बाद यहाँ पे हमारा पंद्रहवां बिल्ड अब स्टार्ट होगा। इसको हम लोग नेक्स्ट टैब में ओपन करते हैं और इसमें कंसोल में देखते हैं क्या क्या हमारा प्रिंट हो रहा है एज अ आउटपुट हमारा, उसको हम लोग यहाँ पे मॉनिटर करेंगे क्या सही से हमारा काम हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो ये तो हमारा पहला था, पहला सही से, ये हमारा दूसरा सही है। यहाँ पे आप देखिएगा तो ये हमारा सही से काम कर रहा है और यहाँ पे जो भी आउटपुट था हमारा यहाँ पे आउटपुट प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो ये आपको अब समझ में आ गया होगा यहाँ पे कैसे ये सब काम हो रहा है, हमारा सब कुछ सही से यहाँ पे काम कर रहा है। तो बेसिकली ऐसे ही आप लोग यहाँ पे समझ चुके होंगे समझ चुके होंगे कैसे हम लोग रिसोर्स को वैर्स के साथ कनेक्ट करते हैं। और यहाँ पे आपको ये सब चीज यहाँ नहीं लिखना था, तो बेसिकली आप इसको कॉपी करके कॉपी करके अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे आके कॉपी करने के बाद हम लोग बेसिकली यहाँ पे सेम में क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम लोग इस यहाँ पे स्टेप्स के अंदर इसके जगह हम लोग ये भी लिख सकते हैं, इसके जगह क्या कर सकते हैं, ये भी यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, तो कोई दोनों में अंतर नहीं है। पर यहाँ पे शॉर्ट रखने के लिए क्या किया हूँ, मैं यहाँ से ही सबको रेफरेंस ले रहा हूँ, आप यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। या मैं एक बार रख के दिखा देता हूँ तो आप लोग को डाउट क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, सीधा सीधा वहां पे जो था स्टेप्स के अंदर आके इसको पेस्ट कर रहा हूँ और इसको मैं सेव कर रहा हूँ। और सेव करने के बाद मैं सीधा क्या करूंगा, बिल्ड करूंगा। और बिल्ड करने के बाद देखिएगा जो आउटपुट पहले आ रहा था वही आउटपुट अभी भी आएगा, पर यहाँ पे कुछ फेल किया है, देखते हैं क्या एरर है हमारा। कोई बेसिकली दूसरा टाइप का एरर होगा, वैसा कुछ उसके रिलेटेड एरर नहीं होगा यहाँ पे। बेसिकली ये एरर इसीलिए आया है यहाँ पे, बस हम लोग को इसमें एक चेंज करना पड़ेगा। मैं इसको ओपन करता हूँ। इसमें बेसिकली यहाँ पे जो डेफ हम लोग ने लिखा है ये ये खाली इस लाइन को हम लोग को यहाँ से हटाना पड़ेगा और ये इसको पाइपलाइन के बाहर लिखना पड़ेगा यहाँ पे बस, और कोई चेंज नहीं करना है हमको। इसको अब सेव करके हम इसको रन कर देंगे। बस ये बस हमको उसको बाहर लिखना था क्योंकि वो पाइपलाइन के अंदर स्टेप्स के अंदर कोई वो इंपॉर्टेंट मतलब वो समझने वाला कमांड नहीं है, तो इसको Jenkins क्या कर पा रहा है उसको समझ नहीं पा रहा है, ये आखिरकार बोलना क्या चाह रहा है, वैलिड स्टेटमेंट नहीं था वो, एक तरह से समझिए। इसका हम लोग कंसोल देखते हैं अब ये सही से काम कर रहा है कि नहीं।
तो इसका कंसोल आप देखिएगा तो हमारा ये सही से काम कर रहा है, ये सक्सेस हो चुका है, मतलब ये हमारा सही से ये पूरी तरह से स्क्रिप्ट चल रहा है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये पूरा क्लियर आइडिया लग चुका होगा। और आपको अगर यहाँ पे नहीं लिखना है तो इसको पाइपलाइन में आप लोग कैसे लिख सकते हैं वो भी मैंने यहाँ पे बता दिया, कॉन्फ़िगर के अंदर बता दिया। और बेसिकली ये एक सही तरीका है लिखने का, ठीक है। तो यही स्टेप्स फॉलो कीजिए और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। आपका कोई अपना यूज केस है तो वो भी बोलेगा तो मैं इसके रिलेटेड वीडियो ले आऊँगा। और अब मैं फिलहाल अब एक दो वीडियो बचे हुए हैं, मैं एक प्रोजेक्ट में एक सिंपल सा एक प्रैक्टिकल भी लाने वाला हूँ Jenkins के ऊपर, जहाँ पे मैं टॉमकेट सर्वर में जावा कोड को डिप्लॉय डिप्लॉय करूँगा मेविन की मदद से। मेविन क्या करेगा, वहाँ पे आर्टिफैक्ट बनाएगा, उस आर्टिफैक्ट को हम लोग डिप्लॉय करेंगे अपने टॉमकेट सर्वर में। तो ये एक सिंपल सा प्रैक्टिकल मैं लाने वाला हूँ, तो इससे आप लोग को एक क्लियर आइडिया लग जाएगा डिप्लॉयमेंट का भी। अब और मैं यहाँ पे एक दो वीडियो और आएंगे, उसके बाद मैं फिर बाद में फिर वीडियो लाऊंगा। फिलहाल अभी नहीं आएंगे कुछ दिन तक Jenkins के वीडियो, क्योंकि मैं क्यूबरनेटिस का वीडियो स्टार्ट करने वाला हूँ। तो फिलहाल दो तीन वीडियो के बाद मैं क्यूबरनेटिस का वीडियो स्टार्ट करूंगा। और फिर अगर मुझे लगेगा Jenkins का वीडियो और लाना चाहिए, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो, या आप कोई सजेशन दीजिए मैं जिसके रिलेटेड Jenkins का वीडियो लाऊं, तो वो मैं ले आऊंगा। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, thank you.